नमस्कार, मैं शिवानी Bihari news में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम लोग बात करेंगे अनार के बारे में। तो अनार किसे पसंद नहीं है? किसी भी व्यक्ति को कोई भी रोग हो जाए, लोग उन्हें सबसे पहले अनार खाने की सलाह देते हैं। डॉक्टर भी कमजोरी दूर करने के लिए या इलाज के बाद हेल्थ बेनिफिट पाने के लिए रोगी को अनार खाने के लिए बोलते हैं। आयुर्वेद में भी अनार को बहुत ही चमत्कारिक फल बताया गया है और यह भी बताया गया है कि इसके इस्तेमाल से कई सारी बीमारियों को ठीक किया जा सकता है। केवल अनार फल ही नहीं, बल्कि पूरा पेड़ ही औषधीय गुणों से भरपूर होता है। जब अनार में इतनी खूबियां हैं तो आप अनार के फायदे के बारे में जरूर जानें। आइए जानते हैं कि अनार के फायदे क्या-क्या हैं। गर्भावस्था के दौरान अनार का सेवन फायदेमंद साबित हो सकता है। दरअसल अनार में अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो गर्भनाल को सुरक्षित रखने में मदद कर सकते हैं। इसमें मौजूद फोलेट शिशु में मस्तिष्क और रीढ़ के हड्डियों से संबंधित समस्या से लड़ने का काम कर सकता है। यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो शरीर से विषैले पदार्थ निकालने का काम करता है। इसमें मौजूद पॉलीफिनॉल्स मेटाबॉलिज्म सुधारने में मदद करता है। अनार में भरपूर फाइबर और कम कैलोरी पाई जाती है। इसे खाने के बाद आपको जल्दी भूख नहीं लगती है। आप अपना वजन कम करने के लिए प्रयास कर रहे हैं तो हर दिन अपने डाइट में एक कप अनार को शामिल करें। अनार हमारे ब्लड में ऑक्सीजन के लेवल को बेहतर करने में मदद करता है। अनार रक्त को साफ करने के साथ-साथ यूरिनरी संक्रमण की समस्या और शरीर के प्रतिरक्षा प्रणाली को भी मजबूत करने में हमारी मदद कर सकता है। फिर भी इसके उपयोग से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें। एनीमिया और पीलिया रोग के उपचार के लिए 250 मिलीग्राम अनार के रस में 750 ग्राम चीनी मिलाकर चाशनी बना लें। इस दिन में 3-4 बार सेवन करें। इससे एनीमिया और पीलिया में फायदा होता है। और एनीमिया और पीलिया रोग से ग्रस्त लोग 3 से 6 ग्राम अनार के पत्ते को छाया में सुखा लें। इस चूर्ण को सुबह गाय के दूध से बने छाछ के साथ पिए। इसी तरह शाम को सेवन करें। इससे एनीमिया और पीलिया रोग में फायदा होता है। अनेक लोगों को थकान और कमजोरी की शिकायत रहती है। ऐसे लोग 20 ग्राम अनार के ताजे पत्ते लेकर 400 मिलीग्राम पानी में उबाल लें। जब पानी 100 मिलीग्राम शेष रह जाए तो इसे गर्म दूध मिलाकर पिए। इससे शारीरिक और मानसिक कमजोरी ठीक होती है। रोजाना एक अनार खाने से कैंसर होने की आशंका से भी बचा जा सकता है। अनार का जूस पीने से स्ट्रेस लेवल घटता है। अनार खाने या फिर रोजाना इसका जूस पीने से नेगेटिव इमोशन कम होते हैं। अनार का जूस इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है और मैरिड लाइफ को भी खुशहाल बनाता है। रिकेट्स यानी कि सूखा रोग बच्चों को होने वाली गंभीर बीमारी है। भारत सहित कई देशों में बच्चे सूखा रोग से पीड़ित रहते हैं। सूखा रोग में भी अनार का इस्तेमाल फायदेमंद होता है। इसमें 20 से 25 ग्राम अनार की कली के रस में थोड़ा दूध मिला ले। इसे रोज पिलाने से बच्चों के सूखा रोग का उपचार होता है। जो व्यक्ति नींद न आने की परेशानी से पीड़ित हैं, वे 20 ग्राम अनार के ताज़े पत्ते लेकर 400 मिलीग्राम पानी में उबाल लें। जब पानी 100 मिलीग्राम शेष रह जाए तो इसमें गर्म दूध मिलाकर पिए, इससे नींद न आने की परेशानी खत्म होगी। बालों के झड़ने या गंजेपन की समस्या में अनार के ताज़े हरे पत्तों का रस लें। इसमें 100 ग्राम अनार के पत्तों का पेस्ट और आधा लीटर सरसों का तेल मिला लें। तेल को पकाकर छान लें। इसमें बालों पर लगाएं, इसमें बालों का झड़ना रुक जाता है, गंजेपन की समस्या दूर होती है। अनार स्किन से दाग धब्बों को दूर करके आपकी रंगत में निखार लाता है। यह त्वचा पर बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करता है। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।